नमस्ते। Teacher education simplified channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ कि जिनके private Coaching classes है, उन्होंने यूट्यूब पर चैनल बनाते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। Private Coaching Classes मतलब जिनके एक्चुअल में, रियल में, offline profession as a profession जिनके क्लासेस है, जैसे कि टीचिंग के हो गए स्टूडेंट्स के लिए, किसी के योगा क्लासेस होते हैं, म्यूजिक क्लासेस होते हैं, कोई काउंसलिंग होते हैं, स्पोर्ट्स, इस तरह के अलग-अलग अपने अपने क्लासेस होते हैं जो उनका एक प्रोफेशन होता है। तो उस प्रोफेशन को हाईलाइट करने के लिए बहुत से लोग, बहुत से प्रोफेशनल यूट्यूब पर अपना चैनल बनाते हैं। लेकिन ये चैनल बनाते समय आपको कुछ बातों का खास ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आपका जो चैनल है उस चैनल की मदद से आपको अपना प्रोफेशन को ऊपर बढ़ाना है, ना कि गिराना है। इसलिए आपको कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी होगी, जैसे कि आपको अपना जो YouTube channel आपने बनाया है अपने क्लास के लिए, वो सिर्फ एडवर्टाइजमेंट के लिए यूज़ करना चाहिए, ताकि लोगों को पता चले कि आपका कोई private Coaching Class है, जिसमें आप अपना लोकेशन वगैरह या फिर एडवर्टाइज कर सकते हैं पूरी तरह से। दूसरी बात, इस चैनल का उपयोग आपके स्टूडेंट्स और आपके द्वारा जो भी अचीव किए हुए, जो भी लैंडमार्क्स है, सक्सेस है, जो भी अच्छी बात है, उनको हाईलाइट करने के लिए आपके चैनल का इस्तेमाल आपने करना चाहिए। और आपने क्या नहीं करना चाहिए, ये बहुत ज़रूरी है। आपको नहीं करना चाहिए आपका सारा कंटेंट ऑनलाइन रखना, क्योंकि मान लीजिए आप टीचर है और आपका कोई coaching Class है, और अगर आप सारे आपका कंटेंट ऑनलाइन रख देते हैं तो आप ये बात समझ सकते हैं कि जो अदर, जो अलग जो जिनके कोचिंग क्लासेस है, वो भी आपका उस यूट्यूब चैनल का यूज़ करके उनके बच्चों को पढ़ा सकते हैं। तो इसका मतलब आपका जो प्रोफेशन है, तो आप अपने बच्चों को, बच्चों के लिए अगर ये रखते हैं तो उसका इस्तेमाल बाकी के क्लासेस वाले भी कर सकते हैं, क्योंकि आपका मेन प्रोफेशन जो है वो ऑनलाइन नहीं है, ऑफलाइन है। तो अगर आप आपका सारा कंटेंट, सारे टीचिंग के आपके लेसन्स अगर आप ऑनलाइन रख देते हैं तो ये तो सबके लिए अवेलेबल हो जाएगी, तो फिर इसका इस्तेमाल बाकी के जो कॉम्पिटिटर है वो भी कर सकते हैं। तो आप अगर चाहते हैं कि जैसे इस लॉकडाउन के पीरियड में बहुत सारे private Coaching Classes जो है उन्होंने यूट्यूब पे चैनल बनाकर वहाँ से अपने स्टूडेंट के साथ वीडियो शेयर करना शुरू कर दिया है। अब आप ये देखिए, अगर ये वीडियो सबके लिए उपलब्ध है, सब अगर देख सकते हैं, अगर ये फ्री ऑफ कॉस्ट है, तो आपके क्लास में कौन आएगा?
तो आपको ये इस बात का ध्यान रखना है कि आपके सारे वीडियो यूट्यूब पे ना जाए। अगर जाते हैं तो उसको अनलिस्टेड रखा जाए, जैसे कि यहाँ मैंने लिखा है अनलिस्टेड। जब आप यूट्यूब पर वीडियो अपलोड करते हैं वहाँ पे तीन ऑप्शंस होते हैं, पब्लिक, प्राइवेट और अनलिस्टेड। पब्लिक तो जनरली हम पब्लिक कर देते हैं तो सारे स्टूडेंट सारे लोग देख सकते हैं। प्राइवेट मतलब आप खुद ही देख सकते हैं और अनलिस्टेड मतलब वो ही देख सकते हैं जिनको आप लिंक भेजेंगे। तो अगर आपके private Coaching Classes के जो भी वीडियोज़ है, जो भी आप स्टूडेंट के साथ शेयर करना चाहते हो, उसे आप अनलिस्टेड करके रखिए यूट्यूब के ऊपर, ताकि वो जनरल ऑडियंस को ना दिखे, आपके कॉम्पिटिटर्स को ना दिखे और उस उन लोगों को ना दिखे जिन्होंने आपकी फीस नहीं दी है। तो आप अनलिस्टेड रखिए और उसकी लिंक जो है, जो आपके स्टूडेंट्स का ग्रुप होगा उनके साथ ही शेयर कीजिए और उन्हें भी ये बात बताइए कि ये लिंक सिर्फ आपके लिए है, आप किसी और के साथ ना शेयर कीजिए। तो इस तरह से अगर आप सारे वीडियो अनलिस्टेड रखते हो तो आपका जो चैनल है वो प्राइवेट तौर पर रहेगा, सिर्फ आपके क्लास के स्टूडेंट्स के लिए रहेगा। तो जो भी स्टूडेंट्स आपकी फ़ीस देकर आपके क्लास में आएगा उन्हीं के लिए ये वीडियो होगा। इसलिए आपके जो सारे वीडियो है वो अगर आप अनलिस्टेड रखते हो तो आपका जो ऑफलाइन क्लास है वो अच्छी तरह से चलेगा। आपको पूरा पूरा ध्यान रखना है कि आपके सारे जो वीडियो, सारी जो बातें वो यूट्यूब पे ना आए, क्योंकि वो सुनने के लिए ही लोग आपके क्लास में आते हैं। तो वो फ्री ऑफ कॉस्ट अगर यू पर यूट्यूब पर है तो कोई आपके क्लास में नहीं आएगा। तो एक आम यूट्यूब चैनल और प्राइवेट कोचिंग का यूट्यूब चैनल में ये फ़र्क होना चाहिए, क्योंकि अगर आप अपनी सारी सुविधाएँ फ्री देते तो कोई भी फ़ीस देकर वहाँ पे नहीं आएगा। ये भी ध्यान रखिए कि आपका जो यूट्यूब चैनल आपने शुरू किया है वो आपका जो ऑफलाइन जो प्रोफेशन है उसको अपग्रेड करने के लिए बनाया है। अगर आप आपकी जो भी कलाएँ हैं, अगर आप मान लीजिए रंगोली बनाते हैं, मेहंदी बनाती है या डांस क्लास है आपका, अगर आप सारे स्किल अगर यूट्यूब पे डाल देते हो तो सारे स्टूडेंट जो है या जो भी सीखना चाहता है वो इसे सीख लेगा और फिर आपके क्लास में कोई भी नहीं आएगा। तो आप ये ध्यान में रखिए कि आपका यूट्यूब ऑनलाइन चैनल है वो इसलिए बनाया है ताकि आपका ऑफलाइन प्रोफेसर जो है प्रोफेशन जो वो अच्छी तरह से फले फूले और उसमें से आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट हो। तो ये बात हमेशा ध्यान में रखिए। एक इस बात से खुश मत होइए कि आपको बहुत ज़्यादा सब्सक्राइबर मिले हैं और आपको बहुत ज़्यादा व्यूज़ मिले। अगर आप इस तरह से करते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप खुद ही अपने प्रोफेशन के खिलाफ जा रहे हैं। तो अपने यूट्यूब चैनल का उपयोग सिर्फ आप एडवर्टाइजमेंट के लिए, कुछ ग्लिम्स दिखाने के लिए, कुछ अचीवमेंट शेयर करने के लिए कीजिए और जो भी बाकी कंटेंट रिलेटेड जो भी वीडियो होगी वो सारे आप अनलिस्टेड रखिए। इस तरह से आप अपने इस ऑनलाइन यूट्यूब चैनल का फ़ायदा आपके ऑफलाइन प्रोफेशन को बढ़ाने के लिए कीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया।